चिराग सिर्फ अपने और खुद को कैसे एक टिकट मिल जाए अपने लोगों को कैसे वो काम कर सके बस उसी में वो लगे हुए है जहां पलायन की बात है तो आज तो चिराग पासवान जो है उनको भी तो सामने आकर के बधाई देनी चाहिए मुखमंत्री जी को बधाई देन है कि जनता कि अचर्ण भालाई की बात हो रही है काम की बात हो रही है तब भी इंडस्ट्री को ले कर के आते इधिस्टेर को ले कर हाते भी हार सअरकार ने डानी जी को बिहार को बेचा नहीं है कोई भी सरकारी संपत्ति को बेचने का काम नहीं किया है निमानिये परधान मंत्री जो है वो रेल को बेच दिया तेल को बेच दिया वेल को बेच दिया परेटन अस्थल की कमी नहीं है आप देखे सासाराम चले जाएए देखे इतना बेहत्रीन है कि मतलब मैं तो जब गए थी तो मुझे लग रहा था कि मतलब ये क्या सिमला नैनी तल फेल है तो अभी वहां भी परियाटन का बहुत काम चल रहा है अभी लोग जो नहीं जानते हैं वो जा करके देखे कि सासाराम में किस तरह से मतलब परियाटन को बढ़ावा देने के परियाटन को ले करके लगातार महागडवन सवाल खरा कर रही थी वो भी अब इन्वेस्ट करने पहुंची है एक तरफ बिजेपी के लोग कह रहे हैं कि कल तक जिसे गाली देते थे अब उन्हें इन्वेस्ट करके करवाना चाह रहे हैं ये लोग बरे-बरे लोग को पकरत हैं उसके बाद उनसे आठते हैं और यही लोग करप्सन में इनका नाम आता है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ राजत के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं मदू मंजरी कुसवा जी कैसे देख रहे हैं बीजेपी तो कह रही है आप लोग पहले बरे-बरे कंपनी को पकरते और करप्सन में संलिप्त हो जाते हैं सबसे पहले तो बीहार के नितृत्रित्व को माने मुख मंत्री के लिए युवाओं के भविस्य को उजागर करने के लिए जिस तरह से ये पहल कर रहे हैं जिस तरह से तेजश्वी परसाद यादव जी ने बोला था कि नौकरी देंगे प्राइवेट सेक्टर या गॉर्मेंट सेक्टर में वो लागातार काम कर रहे हैं इसके लिए सबसे प इन्वेस्टर आए हैं बिहार में काम करने के लिए इसके लिए हम लोग इनकी पहल से बिहार की सरकार बिहार में बीजेपी की गठवन्धन के सरकार ही लेकिन इनके पहल आज तक नहीं, इन्होंने क्यों नहीं किया इस पे हम बात करना चाहेंगे कि पूछना चाहते हम उन워서 कि आप इस जो बात बोल रहे हैं कि क्यों नहीं पहल किया अगर आज पहल हुई है और बिहार की सरकार ने यह पहल में अमल करते हुवे मतलब यह आगे कारे हुआ है तो इसमें आपको 60% है कि बिहार में रोजगार हैं क्या आप नहीं चाहते हैं कि बिहार की जंता कर दर्विखार तो इसमें आपको क्यों दर्द हो रहा है यह तो हम खुद उनसे पूछना चाहेंगे कि जिस तरह से आए हैं यह लोग यहां पर और करपसन अब भरेगा ही यहां पर उनको लिए करके क्या करना तो यह क्या बोले उनके बारे में उनके बात को तो मुझे नहीं लगता को टिप की जनता कि बाढ़ा की बात हो रही है काम की बात वरे बहुत बढ़ा कोश्र मार बिहार के जनता के लिए आपके दिल he had prima कि आप इस तरह से पटांग बयान दे रहे हैं जब आज भिहार में रोजगार आने की बात ह smell इस पर आ बिहार को बेचने का काम नहीं किया है बिहार के सरकार जो है बिहार में रोजगार लाने की जो बात की थी उस बात को आज अमल किया गया है और उस बात को अमल करते हुए इन्होंने एक और कहा था कुछ की जमीन कहां से बियाडा के पास बिहार में इतने जमीन है तक्रीविए और अब बिहार बढ़ रहा है, बिहार आगे जा रहा है, बिहार में, मतलब जो 10 लाख नौकरी देने की बात, जो मानिय तजस्वी परसाद आदब जी ने जो किया था, लागतार नौकरी बाटा जा रहा, प्राइवेट सेक्टर में भी नौकरी मिलेगा, कमपनी जब यहां आएगी, तो अब बिहार का जो पलायन होता है, बिहार के लोग जो पलायन करते हैं, बिहार के लोग बाहर जाते हैं, गुजरात जाते हैं, महाराश्च्टरा जाते है, और उनको इस तरह से वहाँ बैइजत किया जाता है, अब इनको पेट में दरद होड़ा कैसे बिहारी सकछम हो जाएगा, कैसे बिहार के बाहर के लोग कैसे बिहार में आकर नौकरी करेंगे, और देख लिए टीचर व कर दिया को तो आपके बिहार में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं आज भी हम इस बात पो बोलेंगे कि हमने बिहार सरकार ने अडानी जी को बिहार को बेचा नहीं है कोई भी सरकारी संपत्ति को बेचने का काम नहीं किया है निमानिये परधान मंत्री जो है वो रेल को बेच दिया तेल को बेच दिया वेल को बेच दिया बिहार में बेचने का काम नहीं हो रहा है बिहार में उनका जो इन्वेस्ट करने की बात हो रही है वह जो इन्वेस्टर ह उसका मतलब पुर्ण रूप से सहयोग होगा और स्वागत होगा और बिहार के जो हमारे जो बिहार सरकार है हमारे उपमुख मंत्री माने तजस्वी परसाध्यादब जी हैं मुख मंत्री जी हो यह सब इंडस्ट्री लाने के लिए जो भी करनागा वो करेंगे हम वहां बेच इंवेस्टर को ला रहे हैं रोकने की बात की or आया है चिराग पासमन हमीशा हमलावर रहते हैं और कहते हैं कि बिहार जो है मजदूर के den सिर्फ अपने और खुद्कों कैसे एक टिकस्त मिल जाए अपने लोगों को referendum कांद सके सब्सक्रस्याइब उसी में वो लगे हुए है जहां पलायन की बात है तो आज तो चिराग पासवान जो है उनको भी तो आज सामने आखर के बधाई देनी चाहिए, मुखमंतरी जी को बधाई देनी चाहिए, अब बिहार का मजदूर को बिहार में ही काम मिलेगा बिहार को देखेंगा बिहार में रूद्य हुआ है और हमारा प्लाइन भी रुक आने से इंडस्ट्री आने से तर्फ यही नहीं पर से भी लोग आते हैं यह नहीं सब्सक्राइद है लोगों को भी रोजगार मिलता यहां तो किसी को अपना मकान है तो रेंट का बिजनस बढ़े हैं तो फिर लोग आते हैं विजनस बढ़ता है और अभी देखिएगा कि मानित जशुर्परसाद यादव जी ने अलग अलग सेक्टर में भी काम करने का के लिए बोला है कि अगर मतलब जैसे कि आपको अपरेटन भी भाग को कैसे परमोट किया जा जा। लोग यहां कैसे हैं क्योंकि हमारे यहां अस्थल की कमी नहीं है आप देखे सासाराम चले जाएए देखे इतना बेहत्रीन है कि मतलब मैं तो जब गई थी तो मुझे लग रहा था कि मतलब यह सिमला नैनी तल फेल है तो अभी वहां भी प्रेटन का बहुत काम चल रहा है हैं हमारी जो सरकार है और आगे बहुत जल्द यह दिखेगा कि बिहार में बहुत सारी इंडस्ट्री नहीं आई और अलग-अलग छेत्रों में भी काम हो रहा है हमारे साथ थे राज़त की उपाद्यक्च क्या कुछ कहना था इनका क्योंकि जिस तरह से अब इंवेस्टर पहुंच रहे हैं इंवेस्ट करेंगे एक और अडाने अकेले 87 करोर का इंवेस्ट करने जा रहे ही वहीं कई एसी कंपणिया जो हजारों करोर को इनवेस्ट करेगी और कई एसी कंपणि का कहना है कि डायक्ट-इ containing रूप से हजारों लोगों को नोकरी मिलेगा इसको लेकर के शाथी साथ जिस तरह से BJP हमला भर है और करप्सन को लेकर के जो सवाल ख़रा कर दिये उसको लेकर के साफ तोर पे जो है BJP सिनहों या BJP के कोई निता उनको भी खुब हरकाया और कहा है कि देखे अब दीख नहीं रहा है किस तरह से बिहार में अब लोगों को रोजगान मिला है और आप हर बार सिर्फ सवाल खरा करने का काम जानते हैं उसके अलावा जो काम होता है उस पे आपका ध्यान कहां रहता है वहीं चिराग पास्मान को लेकर के भी कह दिया क्योंकि चिराग पास्मान लगातार बिहारी फस्ट की बात करते हैं पलायन की बात करते हैं बिहार जो है मजदूर की फैक्टरी बन गे इस तरह की बात करते हैं इसको लेकर के भी इन्होंने कहा है कि देखें चिराग पासमान को तो अब धन्यवाद देना चाहिए नितीज तेस्वी की सरकार को आखिर किस तरह से आब बिहार में काम हो रहा है अम लेश कुमार लाइब बिहार पटने और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें